दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस समय आप जिस डिटॉल और लाइव बॉय से हैंड वाश कर रहे हैं वो एक फॉरेंड कंपनी का प्रड़क्ट है नहीं जानते हैं अब जान जाएंगे नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल मीडियो राइट हिंदी पर जिसमें आज हम वोकल फॉर लोकल कैमपेइन के एपिसोड सीरीज के एपिसोड फॉर में जानने वाले हैं कुछ टॉप इंडियन और फॉरेंड एफम वीडियो को दोस्तों हमारे इंडियन मारकेट में बहुत सारी कंपनीज हैं तो आएए पहले जानते हैं कुछ पॉपिलर ओर एफम सीची कंपनीज के बारे में सबसे पहले यहां पर आ जाता है हिंदुस्तान UNILIVER Limited दोस्तों UNILIVER एक UK-based company है जिसका की headquarter London में है इसके नाम से लोग confused हो जाते हैं और इसे Indian company समझने की भूल कर बैठते हैं इस company ने सिर्फ Indian market के लिए अपने नाम के आगे हिंदुस्तान लगाया है जैसे की Amazon ने अपने Indian website में amazon.in लगाया है हिंदुस्तान युली लिवर के कुछ बहुत ही ज़्यादा common products हैं इंडियन मार्केट में जैसे कि एक्स का डियोडरिंट डव का साबुन, लाइव बॉय, लिफ्टिन, वीन टी, लक्स, अबसुडरिंट, पॉंड्स, संसिल, वैसलीन, रिन, फेरेंड लवली, सरफेक्सल, किसान जो की इंडियन मार्केट में बहुत ही ज़्यादा common है तो इनके products आपको avoid करने चाहिए अब next company जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है P&G यानि की proctor and gamble ये भी इंडियन मार्केट में बहुत ही ज़्यादा common है इसके products range कुछ इस तरह से हैं Arial, Gillette, Olay, Oral Bee, Pantene, Tide, Wicks, Ambipure, Duracell, Head & Shoulders, Pampers तो इनके products भी आपको नहीं खरीदने चाहिए दोस्तों हो सकता है कि आप मेंसे कई लोगों ने Racket Benkaiser का नाम ही न सुना हो मगर ये भी इंडियन मार्केट में एक बहुत ही ज़्यादा common company है जिसके products बहुत ज़्यादा popular है आपने भी इसके products definitely यूज की होंगे आएए देखते हैं इनके कुछ products को Dettol, Harpik, Lysol, Vanish, Strepsils, Mortine, Airwick इसी तरह से इंडियन मार्केट में बहुत सारी companies हैं जैसे की Nestle, Colgate, Palmolive, Johnson & Johnson जो की इंडियन मार्केट में बहुत ही ज़्यादा popular है तो आपको इनके substitute डूनने चाहिए इंडियन FMCG brands में जो की अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ सबसे पहले Parley इसके कुछ common products हैं जैसे की Parley G, Crack Jack, 2020, Monaco वही premium biscuits की range में इसके hide-and-seek और Milano बहुत ही ज़्यादा popular है इनकी कुछ toffies भी हैं जो की बहुत ज़्यादा popular हैं जैसे किस्मी, Melody, Mangobite, Mazzello, Rola Cola इनकी fruity और Epiphys भी बहुत ही ज़्यादा popular हैं अब next company जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो है Himalya जो की 1930 की company है यह company अपने personal care, baby care, hair care products के लिए famous है यह अपनी Ayurvedic medicines के लिए भी famous है लोग शायद कम ही जानते हैं मगर Himalya pet food और pets के लिए medicines भी बनाते हैं next company है Imami जो की Indian market में body care और hair care products के लिए बहुत ही ज़्यादा famous हैं इनके balm और चवनप्राश products भी बहुत ही ज़्यादा मशूर हैं next number पर आ जाता है Godrage जिसके products Indian market में बहुत ही ज़्यादा popular हैं जैसे कि Godrage No.1, Synthol, Sheikakai, Godrage Expert, Nupur Mehndi, Easy Liquid Divergent, Godrage Air Pocket, Protect Hand Wash, Good Night, Hit अब next company जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है America जो की अपने hair products के लिए जानी जाती हैं इनके कुछ popular products हैं Parachute Coconut Oil, Almond Rocks, Hair and Care, Nihar Naturals, Parachute Body Lotion, Setway Dio and Gel इनके food और oils की range में आते हैं Saffola Masala Oats, Saffola Oil, Saffola Fitify हमारे देश में और भी बहुत सी companies हैं जैसे की Dabar, Britannia, Patanjali, Amul, Tata, ITC जो की Indian market में top position को maintain किये हुए हैं और जिनके products हर घर में मश्रूर तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो I hope कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे like और share करना ना भूलें साथ ही हमारे चैनल को subscribe करें हमाई वीडियो को इसी तरह से देखते रहने के लिए एक और बात दोस्तों आज से हमारी vocal for local campaign खतम हो रही है क्योंकि मेरे according अगर आपने इन चार से पांच वीडियो में बताई के सुदेशी चीजों का उपयोग करना शुरू कर दिया है तो आप निश्चत तोर पर एक नए और शक्तिशाली भारत के निर्मार में अपना योगदान देने की पहल कर रहे हैं मेरा ये प्रयास देश को आतनिर्भन बनाने का एक माध्यम बन सके इसी उमीद के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ जै हिंद